मित्रों को जय जय सिया राम। पवन पुत्र हनुमान की कृपा हमारे सारे मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी शुभकामना है, यही हमारी मंगल कामना है। तो हनुमान जन्मोत्सव के दिन बजरंग बली की विधि विधान के साथ पूजा की जाती है। ये भी कहा जाता है कि इस दिन हनुमान जी का पूजन करने से सारे संकट, रोग, शोक दूर हो जाते हैं। हिंदू धर्म में हनुमान जन्मोत्सव का दिन खास माना जाता है। श्री राम भक्त हनुमान जी का जन्म चैत्र पूर्णिमा को मंगलवार के दिन चित्रा नक्षत्र और मेष लग्न में हुआ था। मान्यता है कि इस दिन हनुमान जी की विधि विधान के साथ पूजा करने से मन की सारी मुरादें पूरी हो जाती है और इस साल हनुमान जन्मोत्सव 16 अप्रैल 2022 शनिवार को है। हनुमान जी की उपासना करने का दिन शनिवार ऐसे भी बहुत शुभ होता है और इस साल हनुमान जयंती पर बजरंग बली की पूजा करने के लिए एक विशेष योग बन रहा है। चैत्र मास की पूर्णिमा तिथि शनिवार 16 अप्रैल को देर रात दो बजकर पच्चीस मिनट से शुरू होगी, जो कि सत्रह अप्रैल को दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट पर समाप्त होगी। इस दिन हस्त और चित्रा नक्षत्र रहेगा। हनुमान जयंती पर सुबह पाँच बजकर पचपन मिनट से आठ बजकर चालीस मिनट तक रवि योग रहेगा। रवि योग में हनुमान जी की पूजा करना बहुत शुभ माना जाता है और इस अवधि में शुभ कार्य करना बहुत उत्तम रहता है। अगर आपको आर्थिक संकट है, आप धन की प्राप्ति करना चाहते हैं, तो हनुमान जन्मोत्सव के दिन भक्त को क्या करना चाहिए ताकि उनको आर्थिक संकट से मुक्ति मिले। हनुमान जयंती पर भक्त धन प्राप्ति के लिए विशेष उपाय करते हैं। इस दिन हनुमान जी को जल चढ़ाने के बाद पंचामृत चढ़ाना चाहिए। तिल के तेल में नारंगी सिंदूर घोलकर चढ़ाएं। हनुमान जी को लाल पुष्प अर्पित करना चाहिए। इसके अलावा गुड़ या गेहूं के आटे की रोटी और चूरमे का भोग लगाना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से बजरंग बली प्रसन्न होते हैं और भक्तों को सुख समृद्धि का वरदान देते हैं। अतुलित बल धामं हेम शैलाभ देहम अदनुज वन कृशानो ज्ञानी नाम अग्रगण्यम सकल गुण निधानम वानराणाम धीशम रघुपति प्रिय भक्तम बात जातं नमामि। बोलिए जय जय सिया राम, जय जय हनुमान।